हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस नई वीडियो में। आज की वीडियो में सीखेंगे ratio and proportion. दोस्तों अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये टॉपिक जरूर तैयार करना होगा, ये आपको क्लियर करना होगा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत आते हैं। ठीक है दोस्तों, Ratio आप पहले बात करेंगे Ratio क्या चीज है, उसके बाद करेंगे proportion. ठीक है दोस्तों, अब Ratio क्या चीज है दोस्तों, जैसे हमें दे रखा है ए बटे में 2 बी बटे में 3, अगर इसको मैं Ratio में कन्वर्ट करूं तो ये बनेगा ए Ratio बी और 2 Ratio 3। ठीक है दोस्तों, ये Ratio वाला ये फंडा है, इसको अच्छी तरह करेंगे, इसके क्वेश्चन अभी देखेंगे। अगर बात करूं proportion की, proportion में हमें ऐसे दिया होता है ए बी, ऐसे चार डॉट लगे होंगे, सी और डी। इसका मैं सीधा सीधा आपको बता देता हूं, वैसे इसका मीनिंग कुछ और होता है, लेकिन हम ratio proportion की बात करेंगे तो हम सीधा इसको लेके चलेंगे, इसकी इससे मल्टीप्लाई और इसकी इससे मल्टीप्लाई सीधा। जब proportion की बात होगी ये बन जाएगा ए डी बराबर बी सी। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपको ज्यादा इसको समझना नहीं है, ज्यादा इसके कॉन्सेप्ट में जाएंगे तो बहुत लंबा चला जाएगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि इसको हम वैसे लेते हैं नॉर्मली, इसका ऐसे मीनिंग लेते हैं, इसका ऐसे मीनिंग लेते हैं, लेकिन proportion की बात करेंगे तो इसको नहीं लेना, सीधा बात करेंगे इसकी इससे मल्टीप्लाई और इसकी इससे मल्टीप्लाई। ठीक है दोस्तों, और Ratio की बात होगी तो सामने वाली Ratio ही होती है, बीच में बराबर है तो क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं हो सकती इनकी। ठीक है दोस्तों, जब भी Ratio की बात होगी तो इसको इससे कन्वर्ट करेंगे। आप एक और सब देख लो, जैसे ए बटे में बी है, 2 3 लिखा हुआ है ऐसे, तो इसकी Ratio क्या बनाएंगे, इसकी Ratio बनेगी ऐसे। ठीक है दोस्तों, ये था ratio and proportion का कॉन्सेप्ट। अब इसके क्वेश्चन देखते हैं, ज्यादा इसको अगर नहीं समझ में आया तो इग्नोर करो, कोई बात नहीं, क्वेश्चन समझते हैं। अब दोस्तों ये क्वेश्चन हमें दे रखा है, इसमें क्या है, ए अनुपात बी दे दिए। एग्जामिनर क्या करता है, ए अनुपात बी दे देगा, बी अनुपात सी दे देगा और बोलेगा ए अनुपात बी अनुपात सी निकालो। या एक और तरह का क्वेश्चन देता है, ए अनुपात बी दे देते हैं, बी अनुपात सी दे देते हैं और सी अनुपात डी भी दे देते हैं। तो और क्या पूछेंगे, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। ठीक है दोस्तों, कभी 3 अनुपात पूछ लेते हैं, कभी 4 अनुपात पूछ लेते हैं, तो ऐसे कैसे क्वेश्चन को करते हैं अब देखते हैं। दोस्तों अब क्वेश्चन पढ़ो, अगर ए अनुपात बी है 2:3 और बी अनुपात सी है 5:1, ए बी सी तीन पूछे हुए हैं, ए बी दे दिया, बी सी दे दिया, बी कॉमन है ना तो बी के नीचे बी रख देंगे, ए बी, बी के नीचे बी सी रख दिए, ये चार जगह खाली है, इनमें क्या आएगा बताते हैं। अब इसी पैटर्न में वैल्यू को बैठा देंगे। क्या देखा है, ए अनुपात बी क्या देखा है 2:3, बी अनुपात सी क्या है 5:1। ठीक है दोस्तों, ये जो खाली जगह है ना, अब यहाँ पे क्या आएगा, ये जो साथ वाला है ना यही लिख देंगे, यहाँ खाली जगह है ये साथ वाला लिख देंगे, इनको सॉल्व कर दो, गुना कर दो सिंपल। 3 को 1 से किया 3, 5 को 3 से किया 15, 5 को 2 से किया 10, ये 10:15:3 हमारा आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, ये ए अनुपात बी अनुपात सी की वैल्यू आ गई।
तो ऐसे निकालना है दोस्तों, जो दिया हो उसके नीचे वो रख दो, ए अनुपात बी, बी अनुपात सी। अब जो यहाँ आएगा क्या आएगा, यहाँ ये वाली वैल्यू आ जाएगी, यहाँ क्या आएगा, यहाँ ये वाली वैल्यू आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे हमने किया, खाली जगह थी साथ में रख दी, ये आप रख दिया और ये इसका आंसर आ गया। अब देखते हैं दोस्तों और क्वेश्चन। अब दोस्तों ये क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ पे हमें बोला हुआ अगर ए अनुपात बी ये है, बी अनुपात सी ये है और सी अनुपात डी ये है, तो ज्ञात करें ए बी सी डी अनुपात क्या होगा। अब तीन अनुपात दे रखे हैं और चार पूछे हैं, तो निकाल देंगे, वही तरीका है। ए अनुपात बी हो गया, बी अनुपात सी है तो बी के नीचे बी आ जाएगी, बी अनुपात सी हो गया। अब सी अनुपात डी है तो सी के नीचे सी और डी आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ऐसे बिठा देंगे इसको। तो अब इसमें रख देते हैं वैल्यू, क्या होगा, ए अनुपात क्या है 1 अनुपात 2, बी अनुपात सी क्या है, बी के नीचे बी लगा देंगे, बी अनुपात है सी अनुपात ये 3 अनुपात 4 और सी अनुपात डी है 5 अनुपात 6। दोस्तों आपको ऐसा टेढ़ा करके लिखते जाना है। फिर यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी, यहाँ पे जो साथ वाला है वो लिख देंगे पूरा, जितने तक मर्जी लिखना हो। 4 है तो ये साथ वाला लिख देंगे, यहाँ खाली जगह ये साथ वाला आ जाएगा, यहाँ खाली जगह ये साथ वाला आ जाएगा, 5 और 5, ये हमारे पास पूरा हो गया टेबल। अब इनको मल्टीप्लाई कर दो, 6 चौका 24, 24 दूना 48, 5 चौका 20, 20 दूना 40, 5 3 15 और 2 30, 5 3 15 1 15। अब दोस्तों ये आगे कट सकता है तो काट दो, अगर नहीं कट सकता तो यही हमारा आंसर है। ये दोस्तों हो गया A ratio B ratio C ratio D, हमारे पास आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, जब ऐसा वाला क्वेश्चन आता है ना Ratio वाला, तो उसको कैसे करना मैंने आपको ट्रिक बता दी, बस ऐसे टेढ़ा करके लिख देना, जो जो खाली जगह है वहां पे वो लिख देना जो साथ वाला नंबर है। यहाँ पे बी भी आ जाएगा, यहाँ पे सी सी आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ बी बी, यहाँ सी, ये पूरा हो गया, ये भी पूरा हो गया, ये पूरा नहीं हुआ, ये साथ वाला सी लिख दो, ये पूरा नहीं हुआ, यहाँ पे आ जाएगा बी और यहाँ पे आ जाएगा सी। तो दोस्तों ऐसे करने हैं Ratio वाले ये क्वेश्चन। अब देखते हैं Ratio वाले और कितने बनते हैं, फिर proportion पे चलते हैं। अब दोस्तों हमें ऐसा क्वेश्चन दे दिया जाता है एग्जाम में, ये तीन वैल्यू दे रखी है और बोलेंगे find A B C, A B C की Ratio पता करो। तो क्या करेंगे, ये जो क्वेश्चन लिख रखा है 2a 3b और 4c, क्या करेंगे इसका LCM ले लेंगे तीनों का, LCM आएगा 12। दोस्तों ये ट्रिक वाली वीडियो बताई हुई है मैंने, LCM कैसे निकालना है 4-5 नंबर का, वो आप देख लेना। अब इसका LCM आ गया 12, अब इन सबको 12 से डिवाइड कर देंगे। 2a को 12 से किया, 3b को 12 से किया, 4c को 12 से किया। ऐसा नंबर हम लेते हैं जो तीनों चारों को डिवाइड कर सके। अब इसको काटा ये 6 पे गया, इसको काटा 4 पे, ये गया 3 पे। अब क्या आ गया, ए अनु बटे में 6, बी बटे में 4 और सी बटे में 3। ये ए बी सी खाली हो गए, ए बी सी के साथ अब कोई नंबर नहीं है, जो बटे में है वही इसका आंसर हो जाएगा। ए बी सी की Ratio आ जाएगी 6 ratio 4:3। ठीक है दोस्तों, ऐसे वाले क्वेश्चन जब आएंगे तो आपको ये ट्रिक अप्लाई करनी है। बस जो नंबर दे रखे मींस ए बी सी के साथ जो नंबर उसको खत्म करना है। खत्म करने के लिए ऐसे नंबर से डिवाइड करना है जो सभी को काट दे, कहने का मतलब सभी से ही कट जाए। तो वो चेक करने के लिए हमें LCM ही लेना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, सभी नंबर का LCM लिया, वही LCM 12 आया और उसको डिवाइड कर दिया। सभी ने 12 को जब काटा तो कुछ ना कुछ नीचे वैल्यू बची है, वो वैल्यू ही हमारी Ratio है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसको आप टिक करोगे पेपर में और आपका नंबर बन जाएगा। अब देखते हैं और क्वेश्चन इसके। दोस्तों अब ये क्वेश्चन दे रखा है, ए अनुपात बी है 4:5 और ए बी का जोड़ 180 है, तो ए बी पता करो। ठीक है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, क्या लिखा हुआ है, ए अनुपात बी 4:5 है और उसका जोड़ 180 है। तो आप क्या करो, इसको लिख दो 4x plus 5x बराबर में क्या है 180। ये क्या होगा 9x, 9x है 180 के बराबर। सिंपल क्या लिखा हुआ, इन दोनों का जोड़ ए बी का जोड़ 180 है, ए बी हमें दे रखा है, 4 और 5 9 हो जाएगा, 9 को 180 के बराबर रखेंगे, साथ में x चाहिए क्योंकि हमें x की यहाँ पे वैल्यू निकालनी पड़ेगी। 9, ये क्या आ गया 20, 20 आ गया। और ए बी क्या है 4x और 5x, x हमारे पास 20 आया, यहाँ 20 रखेंगे, 20 चौके 80 और यहाँ रखेंगे 100। ये देखो 100 और 80 आ गए ए और बी। अब इनको जोड़ करके देखें तो 180 बन भी रहा है, तो मीन्स हमारी ए बी की वैल्यू सही आई है जिनका जोड़ 180 बन रहा है, और वो दो वैल्यू है 80 और 100, ये इस Ratio के अकॉर्डिंग ही आई है। ठीक है दोस्तों, 20 आया, 20 को 4 से गुना किया 80, 20 को 5 से गुना किया 100। ठीक है दोस्तों, अब अगर इनका आ जाता, इनका अंतर पूछ लेते तो यहाँ पे माइनस लगा देते, जो वैल्यू आती निकाल के उसमें मल्टीप्लाई कर देते। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं और क्वेश्चन। अब दोस्तों ये क्वेश्चन है, ए अनुपात बी है 2:3 और ए अनुपात बी का गुणनफल है 96, तो ए अनुपात बी पता करें। ठीक है दोस्तों, ए अनुपात बी है 96, इनका क्या है गुणनफल। अब इनका गुणनफल है तो कर देंगे गुना 2x into 3x बराबर 96। दोस्तों वहां पे जोड़ था तो हमने जोड़ कर दिया था, x वो लेंगे क्योंकि हमने इसको डिवाइड करके यहाँ पे कुछ वैल्यू चाहिए जो वहां पे फिल करनी है। तो ये आ गया 2 इंटू 3 6 और x है तो मीन्स x square बनेगा। जोड़ होता है तो वैसे x x जुड़ जाते हैं, लेकिन जब मल्टीप्लाई होती है तो एक बार बढ़ जाती है। 96 हो गया। अब x square क्या आएगा 96/6। अब ये कितने पे जाएगा 16 पे जाएगा, और x इधर है यहाँ आके रूट बन जाएगा, और 16 किसका रूट होता है 4 का। ठीक है दोस्तों, ये आ गई x की वैल्यू 4। अब 4 यहाँ पे बिठा दो, 4 दूनी 8 और 4 दिए 12। ये दोस्तों Ratio आ गई है। अब ये कट सकती है, अब ये 2 पे कटेंगे 4 और ये आ गया 6, फिर ये कटेगी 2 और फिर ये आ गया 3। दोस्तों सेम सही हमारा आंसर था ना, कहने का मतलब हमने सही किया है। तो ये दोस्तों दो वैल्यू आई है 8 और 12, इनका गुणनफल अगर करें तो ये आएगा 96 और इसका पूछा था गुणनफल, हमने निकाल दिया 8 और 12, हमारी वैल्यू आ गई ए और बी की। ठीक है दोस्तों, ऐसे ऐसे क्वेश्चन करने हैं। अब दोस्तों ये क्वेश्चन दे रखा है, दूध और पानी का अनुपात 7:4 है। यदि दूध की मात्रा पानी की मात्रा से 45 लीटर अधिक है तो बताएं बर्तन में पानी की मात्रा कितनी है, पानी कितना है। दोस्तों जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा आपको जो Ratio दे रखी है उसको लिख लेना है। अधिक या कम की बात हो आपको सिंपल उसका अंतर ले लेना है, डिफरेंस ले लेना है। अंतर किसके बराबर है, 45 लीटर के बराबर है। हमारे हिसाब से 3 लीटर ज्यादा है, 7 से 4, उन्होंने अधिक की बात की है तो 4 से 7 बनेगा, 3 अधिक होगा। तो उन्होंने दे रखा है 45, तो एक Ratio किसके बराबर आएगी, इसको 3 से डिवाइड कर दो, ये इधर आ जाएगा, ये 15 आ जाएगा। एक Ratio 15 के बराबर आ गई। अब अंतर निकाल देंगे उसका, 15 को उससे मल्टीप्लाई करो इससे 4:7 से, क्योंकि क्वेश्चन में यही दे रखा है ना, 15 को 7 से करा 105, 15 को 4 से करा 60। ठीक है दोस्तों, अब अधिक हुआ है, ठीक है, 60 से 105 बनेगा, 45 अधिक हो गया। ठीक है, वही उन्होंने क्वेश्चन में बोला। अब उन्होंने बोला दूध अधिक हुआ है, मीन्स ये पानी है फिर, और पानी हमें चाहिए था, पानी हमारे पास आ गया 60 लीटर। ठीक है दोस्तों, उन्होंने ये बोला है ना दूध और पानी का अनुपात 7:4 है, हमने 7:4 लिया, एक की Ratio निकाल के इसमें मल्टीप्लाई किया 15, एक की Ratio आई 15, इससे मल्टीप्लाई किया 4 से 7 बना, 4 से 7 बना, 3 अधिक हुआ। हमारे हिसाब से 45 अधिक है तो 60 से 45 अधिक हुआ, 105 आया, तो 60 हमारे पास पानी आ गया, 60 लीटर। ठीक है दोस्तों, ऐसे Ratio के क्वेश्चन हैंडल करते हैं। अब देखते हैं और क्वेश्चन। अब दोस्तों हमें ये क्वेश्चन दे रखा है, एक क्लास में लड़के और लड़कियों की अनुपात 7:9 है। ठीक है, लड़के और लड़कियों का अनुपात है 7:9। यदि लड़कियों की संख्या 720 है तो कुल विद्यार्थी पता करें। एक क्लास में लड़के और लड़कियां, लड़के और लड़कियां, लड़के और लड़कियों की बात हो रही है, 7:9 है, ये लड़के हैं और ये लड़कियां हैं, और लड़कियां दे रखी हैं 720। अब ये लड़कियों का है 9 Ratio, 9 Ratio हमें पता है 720 लड़कियां दे रखी हैं। एक Ratio यहां से निकालेंगे तो ये डिवाइड में होगा और आ जाएगा 80, एक Ratio बराबर 80 के है। ठीक है, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये बच्चे आ जाएंगे लड़के, ये लड़कियां आ जाएंगी और हमारा आंसर आ जाएगा 7 Ratio 9, 80 से करा ये 8 सी से करा तो हो जाएगा 560। ये हो गया दोस्तों लड़के। लड़कियां तो हमें 720 दे ही रखी हैं, ना भी दी होती तो हमें 80 Ratio आ गई है, 80 Ratio यहां से मल्टीप्लाई करते तो ये आ जाए 772 तभी आ जाता। अब 560 आए हैं लड़के मीन्स बॉयज, और 720 आई हैं गर्ल्स लड़कियां, और ये हमारे पास आ गया 0 6 और 2 8, 7 और 5 12। तो दोस्तों 1280 टोटल बच्चे हैं। नहीं समझ में आया दोबारा करते हैं। एक Ratio 80 के बराबर आ गई, 80 को इससे मल्टीप्लाई करा 560 आ गए बॉयज। 80 को इससे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं क्योंकि 720 लड़कियां पहले दे रखी हैं, 720 गर्ल्स हो गई। ये बच्चे आ गए, मतलब टोटल 0 8 7 और 5 12, 1280 आपका आंसर आया। कैसे आया?
Ratio दे रखी 7:9, ये लड़कों की ये लड़कियों की है, लड़कियां दे रखी हैं 720, यहां से हम एक Ratio निकाल लेंगे, ठीक, एक Ratio 80 के बराबर है, दोनों से मल्टीप्लाई करके जोड़ कर दिए, टोटल बच्चे आ गए। ठीक है दोस्तों, ऐसे करते हैं ratio and proportion के क्वेश्चन। अब देखते हैं और क्वेश्चन। दोस्तों अब लिखो 7:13 के अनुपात में कौन सी संख्या जोड़े ताकि अनुपात 2:3 हो जाए, ये हमसे पूछा हुआ है। ठीक है दोस्तों, 7:13 में क्या जोड़े अनुपात 2:3 हो जाए। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा आपको क्या लिखना है, ऐसे करके लिख लेना है बटे में, और प्लस में क्या जोड़े, क्या जोड़े ताकि अपना अनुपात बन जाए 2:3। 7 में क्या जोड़े अनुपात हो जाए ये 7 और 13 में। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, ये ऐसे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये ऐसे मल्टीप्लाई क्रॉस होता है ना, 7 3 21 प्लस 3x बराबर में क्या आएगा 13 दूना 26 और 2x, 26x plus 2x हो जाएगा ना, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे 26 और ये 2x हो गया। अब x x वाले अलग कर लेंगे, x x वाले, ये 3x है, ये 2x इधर आएगा तो रह जाएगा ओनली x। अब 21 है उधर जाके माइनस होगा, 26 में से 21 तो x आ जाएगा हमारे पास 5। ठीक है दोस्तों, अब ये क्या करेंगे, ये इसमें जोड़ देंगे, 5 आया 5 इसमें, ये 5 आया ना, ये इसमें जोड़ेंगे तो अनुपात 2:3 बनेगा, आपके सामने अभी देखना। 7 में 5 जोड़े 12, 13 में 5 जोड़े 18, और ये कटेगा 2 पे, इसको पहले 2 पे काटेंगे, ये 6:9 आ गया। अब 3 पे काटेंगे 2:3, ये जाएगा, 2 पे काटेंगे 6, ये 9 आएगा, फिर ये 2 पे कटेंगे 2, सॉरी 3 पे कटेगा 3 दूनी 6, 3 3 9, ये 2:3 आ गया, यही हमने निकालना था। तो हमने ये जो x है ना, ये 5 5 इसमें जोड़ेंगे ना दोनों में 5 5, तो अनुपात 2:3 बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये था हमारे पास क्वेश्चन। अब अगर पूछा होता इसमें कौन सी वैल्यू घटाएं या अनुपात ये बन जाए, तब यहाँ माइनस लगा देते, सेम फंडा था। ठीक है, x निकालते वो x इसमें माइनस करते तो वो आंसर आ जाता। ठीक है दोस्तों, ऐसे ऐसे होते हैं ये ratio and proportion के क्वेश्चन। दोस्तों अगर आपको ये सारा समझ में आ गया है, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि आपको ऐसे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन मिलते रहेंगे, वीडियो मिलती रहेंगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।